नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग बहुपद के ऊपर कुछ जरूरी प्रश्नों को हल करें। और पहला प्रश्न हमारे पास है, द्विघात बहुपद px बराबर root three x square minus eight x plus four root three के शून्यांक ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आइए हम एक बार याद करते हैं कि शून्यांक की परिभाषा क्या थी। तो शून्यांक की परिभाषा ये थी कि अगर हम x का वो मान निकाल लें जिसके लिए हमारा बहुपद शून्य हो जाता है तो वो हमें बहुपद के शून्यांक बताता है। तो हमें क्या करना है, x का मान निकालना है। इसलिए जब मैंने इस बहुपद को शून्य के बराबर किया तो उसके बाद मैंने यहाँ पे इस बहुपद को यहाँ पे रख दिया और अब मुझे क्या करना है, इसको किसी प्रकार से हल करके किसी प्रकार से x का मान निकालना है जो कि यहाँ पे दिए गए बहुपद को शून्य कर दे। तो सबसे पहले आइए हम ये देखते हैं कि क्या हम यहाँ पे इस दिए गए बहुपद का गुणन खंडन कर सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पे हमें कैसा बहुपद मिल रहा है जो कि एक द्विघात बहुपद है, तो आइए देखें कि हम इसका गुणन खंडन कैसे करेंगे। तो गुणन खंडन करने के लिए हमारे पास एक विधि है और वो विधि ये कि हम ऐसी दो संख्याएं पा लें जिनका योगफल x के गुणांक के बराबर हो और जिनका गुणनफल जो है वो अचर पद और x स्क्वायर के गुणांक के गुणनफल के बराबर हो। तो अचर पद जो कि फोर रूट थ्री है और एक्स स्क्वायर का गुणांक जो कि रूट थ्री है, तो इन दोनों के ही गुणनफल के बराबर हो। तो रूट थ्री और रूट थ्री का अगर हम गुणनफल करेंगे तो हमें थ्री मिलेगा और फोर को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ट्वेल्व मिलेगा। तो अब हमारे पास जो प्रश्न यहाँ पे बदल गया, यानी संख्याएं ढूंढने का जो भाग था वो बदल करके क्या मिल गया कि हमें ऐसी दो संख्याएं देखनी है जिसका योगफल माइनस आठ हो और उन्हीं संख्याओं का गुणनफल बारह होना चाहिए। अब क्योंकि गुणनफल हमारे पास एक सकारात्मक संख्या है तो इसका आशय हुआ कि दोनों ही संख्याओं के चिन्ह जो हैं वो सेम होंगे, समान होंगे। और क्योंकि यहाँ पे योगफल हमारे पास एक नकारात्मक संख्या आ रही है, इसका आशय है कि दोनों संख्याएँ हमारे पास नकारात्मक होंगी। क्योंकि योगफल का चिन्ह वो होता है जो बड़ी संख्या का चिन्ह होता है, और क्योंकि दोनों ही संख्याओं का चिन्ह समान होना चाहिए, इसलिए दोनों संख्याएँ नकारात्मक हो गई। अब हमारे पास प्रश्न बदल के ये हो गया कि हमें ऐसी दो संख्याएँ ढूंढनी है या कह लें ऐसी दो नकारात्मक संख्याएँ ढूंढनी है जिनका हमारे पास गुणनफल तो बारह आए, परंतु योगफल जो है वो माइनस आठ आए। तो आइए देखते हैं कि बारह का गुणनखंड करके हमें क्या क्या जोड़े मिल सकते हैं। तो पहला जोड़ा तो एक और बारह हुआ, और अगर हम दोनों को नकारात्मक ले लें तो क्या योगफल माइनस आठ हो रहा है? नहीं। अगर हम दूसरे जोड़े की बात करें तो वो जोड़ा है दो और छह, और अगर हम दोनों को नकारात्मक ले लें तो जी हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें योगफल माइनस आठ मिल गया। तो हमारा यहाँ पे प्रश्न का ये भाग जो है वो सुलझ गया, और अब हमें ये पता चल गया कि दो संख्याएँ हमारे पास जो कि हमारी शर्तों पे सही बैठेंगी, सार्थक बैठेंगी, वो है माइनस दो और माइनस छः। तो चलिए आइए ऐसा करते हैं कि यहाँ पे माइनस आठ को हम कैसे लिख लें, हम लिख लें कि ये योगफल है माइनस दो और माइनस छः का, और बाकी सब कुछ मैंने समान रूप से ऐसे ही लिखा रहने दिया। अब अगर मैं यहाँ पे जो बीच वाला पद है, मध्य पद है, इसको थोड़ा सा सुलझा लूं तो मेरे पास दो पद आ जाएँगे जो कि है माइनस टू एक्स और दूसरा पद है माइनस सिक्स एक्स, और यहाँ पे है फोर रूट थ्री, और ये आ गया बराबर शून्य के। अब आप देख सकते हैं कि पहले दोनों पदों में से मेरे पास सिर्फ जो है उभयनिष्ठ x है, और इसलिए मेरे पास यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा root three x minus two. और आखिरी के दोनों पदों में से मेरे पास क्या उभयनिष्ठ आ रहा है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो छह है इसको हम लिख सकते हैं दो गुना तीन एक्स के साथ, और जो फोर रूट थ्री है उसको हम लिख सकते हैं दो गुना दो गुना रूट थ्री। और यहाँ पे एक बात आपको मैं और बता दूँ कि ये जो रूट थ्री है इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री का वर्ग, या फिर कह लें रूट थ्री का रूट थ्री से ही गुणनफल। और अब आप देख सकते हैं कि आखिरी के दोनों पदों में से भी मुझे माइनस टू रूट थ्री जो है वो उभयनिष्ठ मिल गया, और इस प्रकार मेरे पास जो ब्रैकेट के अंदर है वो रूट थ्री एक्स और इस पद में माइनस टू ही बच गया, जो कि पहले वाले ब्रैकेट से एकदम मेल खाता है।
तो इस प्रकार मुझे जो समान पद हैं, वो एक ही मिल गए और इसलिए अब जो नए मेरे पास सिर्फ़ दो पद बने, इनमें से मैं उभयनिष्ठ निकाल सकती हूँ। ये पूरा ही पद जो कि ब्रैकेट के अंदर हो रहा है और इसलिए x बच गया पहले पद से और दूसरे पद का गुणांक टू रूट थ्री माइनस के साइन के साथ यहाँ बच गया। अब यहाँ पे मेरे पास प्रश्न का एक चरण आ चुका है, जहाँ पे मुझे दो पदों का गुणनफल शून्य मिल रहा है और इसका आशय ये होता है कि या तो पहला पद जो है वो शून्य के बराबर है और अगर मैं दोनों तरफ़ दो को योग कर दूँ तो मेरे पास रूट थ्री एक्स बराबर दो आ जाएगा। अगर पूरे समीकरण में तीन से मैं भाग दे दूँ तो x बराबर दो बटे रूट तीन आ जाएगा। अगर मैं दूसरे यहाँ पे पद की बात करूँ तो x minus two root three को मुझे शून्य करना है। अगर दोनों तरफ़ हम टू रूट थ्री यहाँ पे जोड़ दें तो x का मान हो जाएगा टू रूट थ्री क्योंकि बाईं तरफ़ तो जो माइनस टू रूट थ्री और प्लस टू रूट थ्री आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो हमारे पास उत्तर क्या आ गया? उत्तर ये आ गया कि दिए गए जो द्विघात बहुपद था उसके शून्यांक x बराबर टू रूट थ्री और x बराबर टू बटे रूट थ्री हो गए। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं। और हमारे पास प्रश्न ये है कि यदि px बराबर three x square minus k x plus six के मूलों का योगफल तीन है तो k का मान ज्ञात कीजिए। तो क्योंकि यहाँ पे हमारे पास एक द्विघात बहुपद दिया गया है और द्विघात बहुपद के मूल हम क्या कह सकते हैं? अल्फ़ा और बीटा। तो मान लेते हैं कि इस दिए गए बहुपद के जो मूल हैं वो हैं अल्फ़ा और बीटा और इस कारणवश हम ये कह पाएँगे कि जो भी हमारे पास इस बहुपद के मूल हैं, उनका योगफल क्या हो जाएगा? माइनस बी बाई ए। और यहाँ पे जो माइनस बी बाई ए है, वो हमें मिलता है एक द्विघात बहुपद के मानक रूप में। तो मानक रूप में आप देख सकते हैं कि जो a है वो एक्स स्क्वायर का गुणांक है और b जो है वो x का गुणांक है। अब प्रश्न ये उठता है कि इनका मान हम इस प्रश्न में कैसे निकालें? तो यहाँ पे हमें मानक रूप से दिए गए बहुपद का मेल कराना पड़ेगा। और जब हम मेल कराएँगे तो हम देख सकते हैं कि a का मान जो कि एक्स स्क्वायर का गुणांक है वो तीन आ गया, b का मान जो कि x का गुणांक है वो माइनस के आ गया और c का मान जो कि अचर पद है वो छह आ गया। अब प्रश्न के अनुसार हमें क्या दिया गया है कि यहाँ पे जो योगफल है अल्फ़ा और बीटा का वो कितना है? तीन। तो तीन बराबर हो गया माइनस बी का मान रख देते हैं माइनस के और ए रख देते हैं तीन।
अब आइए इसको थोड़ा सा हल करने का प्रयास करें। तो अगर हम पूरे ही समीकरण में तीन का योगफल कर दें तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा k और बाईं तरफ़ आ गया नौ तो जिससे हमारे पास आ गया कि k का मान नौ होगा। तो अगर आप k का मान नौ रख दें और फिर इस बहुपद के मूल निकालें तो आप देख पाएँगे कि उन मूलों का योगफल तीन होगा। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। यदि अल्फ़ा और बीटा एक बहुपद के शून्यांक हैं, जहाँ अल्फ़ा प्लस बीटा माइनस छह है और अल्फ़ा बीटा पाँच है तो बहुपद ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हमें ये बताया गया है कि अल्फ़ा और बीटा जो है वो एक बहुपद के शून्य अंक हैं। और अगर हमारे पास किसी बहुपद के शून्य अंक दिए होते हैं तो हम ये जानते हैं कि उनका कुछ संबंध उस बहुपद के गुणांकों से भी होता है। और क्योंकि यहाँ पे हमको अल्फ़ा और बीटा दो शून्य दिए गए तो इससे हम ये लिख सकते हैं कि जो बहुपद होगा हमारे पास वो एक द्विघात बहुपद होगा। और द्विघात बहुपद का मानक रूप कुछ a x square plus b x plus c होता है। और हमें ये भी पता है कि अगर हमारे पास इस द्विघात बहुपद के जो मूल या फिर शून्य अंक अल्फ़ा और बीटा हैं तो मूलों के योगफल और गुणांकों के बीच में संबंध होता है माइनस बी बटे ए का, और मूलों के गुणनफल और शून्यांकों के बीच में संबंध होता है सी बटे ए का। यहाँ पे आपको बताया गया प्रश्न में कि अल्फ़ा और बीटा के योगफल का मान माइनस छह है तो जिससे हमें ये पता चल गया, और अल्फ़ा और बीटा के गुणनफल का मान पाँच है, जिससे हमें ये पता चल गया। अगर इन ऊपर वाले समीकरणों में हम a का मान एक रख दें तो अगर a का मान हम एक कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि माइनस छह बराबर माइनस बी हो गया, और अगर हम पूरे ही समीकरण में माइनस एक से गुणनफल कर दें तो b का मान हमें छह मिल जाएगा। और यही काम अगर हम दूसरे समीकरण में करें तो आप देख सकते हैं कि हमें पाँच बराबर सी बटे एक मिलेगा, जिसका आशय हुआ कि c का मान पाँच हो जाएगा। तो इससे हम ये कह सकते हैं कि हमें c का मान पाँच, b का मान छह और a का मान एक मिल गया। जब हमें गुणांकों का मान पता चल गया तो अब तो बहुपद निकालना बहुत ही आसान है, क्योंकि जो बहुपद हमने यहाँ पे माना था उससे ही हमें उत्तर मिल जाएगा और उत्तर ये होगा, a की जगह पे आप रखिए वन तो एक्स स्क्वायर, बी की जगह पे आप रखिए छह तो छह एक्स और c की जगह पे आप रखिए पाँच। तो हम अपना उत्तर ये बता सकते हैं कि ये ऐसा बहुपद है जो कि यहाँ दी गई शर्तों पर सार्थक खड़ा होगा। और यहाँ पे मैं आपको एक बार और बता दूँ कि ये उत्तर इस प्रश्न के लिए तो ठीक है, परंतु कभी-कभी आपके प्रश्न में ये दिया जाता है कि ऐसी शर्तों के लिए सार्थक बैठने वाले एक से ज़्यादा बहुपद बताएँ। तो आप वो बहुपद कैसे निकाल सकते हैं? इस बहुपद का k से गुणनफल करके और यहाँ पे आप k का मान कोई भी एक वास्तविक संख्या रख सकते हैं। तो अगर जैसे आपसे प्रश्न में पूछा गया कि दो बहुपद बताइए तो एक बहुपद तो ये आपने निकाल ली और दूसरे बहुपद के लिए आप k का मान दो रख दीजिए, तीन रख दीजिए, माइनस एक रख दीजिए, कोई भी वास्तविक संख्या रख दीजिए और आपको जो उत्तर मिलेगा वो भी इन शर्तों पे सार्थक बैठेगा। चलिए आइए एक और प्रश्न हल कर लेते हैं। और हमें प्रश्न दिया गया है कि यदि a x square plus b x plus c के शून्यांक अल्फ़ा और बीटा हैं तो alpha square plus beta square का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि हमसे क्या पूछा गया है। और हमसे पूछा गया है alpha square plus beta square का मान, जहाँ पे अल्फ़ा और बीटा जो है इस द्विघात बहुपद के शून्यांक हैं। तो आपको मैं बता दूँ कि अगर आपको इस तरीके का कभी भी कोई प्रश्न पूछा जाता है जहाँ पे आपको अभिव्यक्ति जो है वो दी गई है शून्यांकों के रूप में, तो आप सबसे पहले इस अभिव्यक्ति का रूप बदल करके इसको कुछ इस रूप में लिखें जहाँ पे आपको दिए गए शून्यांकों का योगफल मिल जाए और गुणनफल मिल जाए। तो उसके लिए आप कोई भी सर्वसमिका का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैं सर्वसमिका का प्रयोग करने वाली हूँ वो है अल्फ़ा प्लस बीटा का पूर्ण वर्ग। और अगर आप इसका जो है एक्सपेंशन करेंगे तो आपको मिल जाएगा alpha square plus beta square plus two alpha beta. और अगर आप इसी सर्वसमिका में आप दोनों तरफ़ टू अल्फ़ा बीटा को घटा दें तो आपको मिल जाएगा अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और माइनस टू अल्फ़ा बीटा। और ये किसके बराबर आ गया? जो आपसे अभिव्यक्ति का मान पूछा गया था। और यहाँ पे आप देखिए कि अच्छी बात यह है कि बाईं तरफ़ जो आपको अभिव्यक्ति मिल रही है, यहाँ पे आपको जो शून्यांक हैं उनका योगफल और शून्यांक का गुणनफल मिल रहा है। तो चलिए आइए अब इस प्रश्न को हल करने का प्रयास करें। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि alpha square plus beta square हमारे पास कितना आ गया? अल्फ़ा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. और अब हम एक बार अपने दिए गए द्विघात बहुपद का अध्ययन करते हैं। तो हमारे पास जो बहुपद दिया गया है वो है a x square plus b x plus c, जो न मानक रूप का ही है। और मानक रूप के बहुपद और उसके शून्यांकों में हमें पता है कि क्या होता है संबंध कि योगफल दोनों शून्यांकों का हो जाता है माइनस बी बटा ए और गुणनफल दोनों शून्यांकों का हो जाता है सी बटा ए। तो अब बस हमसे जो भी यहाँ पे मान पूछा गया है, उस पे हम अभिव्यक्ति में ये दोनों ही मानों को रख देते हैं। तो अल्फ़ा प्लस बीटा की जगह हम रखेंगे माइनस बी बाई ए का होल स्क्वायर और अल्फ़ा बीटा की जगह हम रखेंगे सी बाई ए। तो अगर हम इसका वर्ग निकाल लेंगे तो आएगा बी स्क्वायर बटा ए स्क्वायर और इसका अगर हम यहाँ पे हल करेंगे तो ये आ जाएगा। अगर हम एलसीएम लेंगे ए स्क्वायर और ए का तो ए हो जाए, स्क्वायर ही आएगा और यहाँ पे बी स्क्वायर और इसको ए स्क्वायर बनाने के लिए हमें ऊपर नीचे ए से गुणनफल करना पड़ेगा जो कि ये आ जाएगा। तो हमारे पास उत्तर क्या आ गया कि अल्फ़ा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर का मान क्या है? B square minus two A C और इसको पूरे को भाग दिया है हमने ए स्क्वायर से। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। सिद्ध कीजिए कि px बराबर x cube plus four x square plus three x के शून्यांक ज़ीरो माइनस एक और माइनस तीन है और एक त्रिघात के लिए गुणांक और शून्यांकों के संबंध की सत्यता को सिद्ध कीजिए। तो इस प्रश्न में अगर हम देखें तो हमारे पास दो भाग हैं। पहला भाग ये कि हमें ये सिद्ध करना है कि ये जो दिए गए हमें शून्यांक हैं वो इस बहुपद के शून्यांक हैं और दूसरा ये कि हमें गुणांकों और शून्यांकों के बीच के संबंध की सत्यता भी सिद्ध करनी है। तो आइए मैं यहाँ पे एक रेखा खींच लेती हूँ जहाँ पे हम इन दोनों भागों को अलग-अलग हल करेंगे। तो पहला भाग करने के लिए हमें ये सिद्ध करना है कि दिए गए शून्यांक जो हैं वो इस बहुपद के शून्यांक हैं। तो जो बहुपद है वो है x cube plus four x square plus three x. और अगर हम शून्यांक की परिभाषा पे जाएँ तो वो ये है कि इस बहुपद का मान दिए गए शून्यांकों पे शून्य आता है। तो आइए हम पहला जो यहाँ पे शून्यांक है उसके लिए बहुपद का मान निकालें, जो दूसरा यहाँ पे शून्यांक दिया गया है उसके लिए बहुपद का मान निकालें, जो तीसरा यहाँ पे शून्यांक दिया गया है उसके लिए बहुपद का मान निकालें। और अगर ये बात सत्य है कि ये दिए गए बहुपद के शून्य हैं तो इनका भी मान शून्य आएगा। तो अगर मैं पहले के लिए यहाँ पे शून्य रख दूं तो ज़ीरो क्यूब प्लस फोर और फिर से ज़ीरो स्क्वायर से इसका गुणनफल और थ्री और यहाँ पे ज़ीरो, तो ये तो zero plus zero plus zero तो ये ज़ीरो ही हो गया, तो यानी ये एक शून्य है। फिर दूसरा है माइनस एक, तो माइनस एक की घात तीन, ध्यानपूर्वक यहाँ पे पूरा माइनस एक रखना है आपको घात के अंदर, फिर फोर, फिर से माइनस एक की घात दो और तीन के साथ में माइनस एक का गुणनफल, तो माइनस एक की तीसरी घात आपके पास माइनस एक ही आ जाएगा। माइनस एक के द्विघात जो है वो एक होता है और चार से गुणनफल फिर से आपको चार ही देगा और यहाँ पे माइनस तीन बच गया।
माइनस एक और प्लस चार माइनस तीन तो ये माइनस चार और प्लस चार जो कि फिर से शून्य हो गया और इससे ये बात पता चल गई कि ये भी हमारे पास दिए गए त्रिघात बहुपद का एक शून्य है। आइए माइनस तीन रख लेते हैं तो माइनस तीन और उसकी घात तीन प्लस फोर और माइनस तीन की घात दो और प्लस तीन और इसका भी गुणनफल माइनस तीन से। तो ये हो गया माइनस सत्ताईस, ये हो गया चार के साथ नौ का गुणनफल और ये हो गया माइनस नौ, फिर ये हो गया माइनस छत्तीस और प्लस छत्तीस और ये हो गया शून्य। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ज़ीरो, माइनस एक और माइनस तीन तीनों ही दिए गए हमारे पास जो बहुपद है उसके शून्यांक हैं। और इसका कारण क्या है कि चूँकि हमारे पास जो बहुपद है उसका मान शून्य पे, माइनस एक पे और माइनस तीन पे शून्य आया। तो चूँकि इन सबका मान शून्य आया, इसलिए ये तीनों जो हैं वो शून्यांक होंगे। अब अगर हम बात करें दूसरे भाग की तो उसमें हमें ये करना है कि हमें शून्यांकों और गुणांकों के संबंध की सत्यता को सिद्ध करना है। तो सबसे पहले किसी भी बात को सिद्ध करने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि वो संबंध है क्या। और क्योंकि यहाँ पे हम त्रिघात की बात कर रहे हैं तो आइए हम एक बार त्रिघात का मानक रूप लिख लें। तो त्रिघात का मानक रूप होता है मतलब त्रिघात बहुपद का मानक रूप होता है a x cube plus b x square plus c x plus d, जहाँ पे ए बी और सी और डी आपके पास गुणांक हैं। और अगर आपके पास इस त्रिघात बहुपद के शून्य अंक अल्फ़ा, बीटा और गामा होते हैं तो संबंध हमारे पास क्या है कि अल्फ़ा, बीटा और गामा का जो योग फल है वो होता है माइनस बी बटा ए। अगर उनमें से हम कोई भी दो जो शून्यांक हैं उनको ले लें और फिर हम गुणनफल करके यहाँ पे योगफल निकालें तो ये होता है सी बटा ए। ध्यान रखिए कि यहाँ पे माइनस साइन नहीं है। और अगर आप उनका सीधा सीधा गुणनफल निकालें तो वो होता है बटा ए और माइनस साइन के साथ। अब क्योंकि हमें ये पता चल गया कि हमें कौन से संबंधों को सही सिद्ध यहाँ पे जो है करना है तो हम पहले यहाँ पे जो हमें दाईं तरफ़ ये मान मिल रहे हैं, ये पद मिल रहे हैं, इनका मान निकाल लेते हैं और उसके लिए हमें ए, बी और सी का मान चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो हमें यहाँ पे आपका बहुपद दिया है उससे मेल करा करके हम गुणांकों का मान लिख लेते हैं।
X क्यूब का गुणांक जो कि a है वो एक हो जाएगा, स्क्वायर का गुणांक जो कि चार है वो b है और x का गुणांक जो कि c है वो तीन है और अचर पद यहाँ पे शून्य हो जाएगा। और अब अगर हम यहाँ पे ये देखें तो हमें क्या सिद्ध करना है कि अल्फ़ा, बीटा और गामा का योगफल जो है वो माइनस चार बटा एक जो कि माइनस चार है, सी बटा ए जो कि तीन बटा एक वो तीन हो गया, माइनस डी बटा ए शून्य। तो अब हमें क्या सिद्ध करना है कि alpha plus beta plus gamma जो है वो माइनस चार है। तो चलिए आइए जो हमें यहाँ पे अल्फ़ा, बीटा और गामा दिए गए थे उससे हम एक बार alpha plus beta plus gamma का मान निकालें। तो alpha plus beta plus gamma का मान हो जाएगा ज़ीरो माइनस तीन और माइनस तीन, जो कि माइनस चार आया और ये माइनस बी बटा ए के बराबर है। तो ये सही बात हो गई। अगर आप alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का मान निकालें तो इसका मतलब अगर हम अल्फ़ा ज़ीरो कह रहे हैं तो ज़ीरो को माइनस वन से गुणनफल करें, फिर माइनस वन को माइनस तीन से गुणनफल करें, फिर माइनस तीन को शून्य से गुणनफल करें और यहाँ पे अगर हम ये करेंगे तो शून्य और प्लस तीन और शून्य जो कि फिर से तीन आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये भी बात यहाँ पे सही सिद्ध हो गई। और अगर आप इन तीनों का सीधा सीधा गुणनफल निकालें तो वो आपके पास क्या आना चाहिए, इन तीनों का गुणनफल। तो शून्य से आप अगर किसी भी संख्या का गुणनफल ले लेते हैं तो वो शून्य ही हो जाता है और आपने ऊपर भी ये शून्य ही निकाला। तो इस प्रकार हमने असल जो यहाँ पे शून्यांक थे उनको इस्तेमाल करके इन पदों को निकाला और हमने यहाँ पे गुणांकों को इस्तेमाल करके इन पदों का मान निकाला, क्योंकि ये जो मान है वो बराबर आए, इससे हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे पास ये संबंध थे वो सत्य सिद्ध हो गए। मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।